दोस्तों स्वागत है मेरे चैनल पे। दोस्तों आज के इस वीडियो में देखो मैं आपको बताने वाला हूँ 1 ton ac का जो कूलिंग एरिया होता है यानी 120 स्क्वायर फुट, यानी 120 स्क्वायर फीट में हमारा जो 1 ton का ac होता है वो कूलिंग करता है। अगर दोस्तों आपका जो रूम का एरिया 120 स्क्वायर फीट है तो आप आराम से उसके अंदर 1 ton का जो ac है वो लगा सकते हैं और आपका जो 1 ton ac है वो उतना कूलिंग करेगा, क्योंकि 1 ton का ac का जो एरिया होता है 120 स्क्वायर फीट होता है। और दूसरा बात करते हैं यहाँ पे CFM जो, जो होता है cubic feet of air per minute, यानी जो हमारा ac का जो फ्लो होता है यानी हवा होता है वो 400 क्यूबिक फीट हमारा जो एयर है 1 ton का ac इतना फ्लो करता है। तो 1 ton का ac हमारा 400 CFM जो हवा है वो पर मिनट फ्लो करता है। और आगे बात करते हैं 1 ton ac का किलोवाट, यानी 1 ton के ac में कितना किलोवाट होता है। तो 1 ton के ac में फ्रेंड 3.156 किलोवाट हमारा होता है। तो चैनल पर नए आए सब्सक्राइब करें और शेयर करें वीडियो को। ज़्यादा इन्फॉर्मेशन के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो यहाँ पे 1 ton ac जो हमारा होता है किलोवाट वो 3.156 हमारा किलोवाट 1 ton के अंदर होता है, कहीं कहीं पे किलोवाट में होता है। और आगे बात करते हैं 1 ton ac 12000 Btu होता है, यानी 1 ton में 12000 Btu होता है, जिसको हम लोग ब्रिटिश थर्मल यूनिट बोलते हैं। आपने देखा होगा यूनिट पे, आउटडोर के यूनिट पे या इंडोर के यूनिट पे Btu लिखा होता है। 12000 अगर Btu आपका रहेगा तो वहाँ पे आपका जो ac है वो 1 ton होगा। इस तरह से आप निकाल सकते हैं कि हमारा ac कितने ton का होता है। आगे बात करते हैं हमारा 1 ton ac कितना एम्पियर करंट फ्लो करता है यानी लेता है। तो हमारा ac में देखिए अलग-अलग ac का अलग-अलग करंट है, लेकिन अलग-अलग कंपनी का 5 से 7 एम्पियर हमारा जो 1 ton का ac होता है सिंगल फेस 220 वोल्ट हमारा करंट लेता है। 5 से 7 तक एम्पियर हमारा जो है 1 ton का ac और सिंगल फेस 220 वोल्ट, ये नॉन इन्वर्टर ac की बात कर रहा हूँ मैं, इतना हमारा करंट यानी एम्पियर लेता है। यानी दोस्तों अगर आपका जो ac है 1 ton है तो 5 से 7 के बीच में हमारा एम्पियर फ्लो करेगा। वो भी कंडीशन है कि मतलब अगर आपका ac गंदा है, साफ़ सुथरा नहीं है, कंप्रेसर पुराना है तो एम्पियर कम ज़्यादा हो सकता है, लेकिन 5 से 7 एम्पियर तक हमारा जो ac है इतना करंट लेता है। और आगे बात करते हैं हम लोग इस ac के यानी 1 ton का जो Watts होता है, कितना Watts होता है। 1 ton ac जो होता है 3516 Watts होते हैं। यानी 1 ton ac में अगर Watts अगर जो आउटडोर पे लिखा हुआ है कितने Watts होते हैं, वाट से ton को कैसे निकाला जाता है, यानी 1 ton ac में 3516 Watts होते हैं। अगर आपका कहीं पे Watts लिखा है तो आप आसान से उसमें 3516 को निकाल सकते हैं कितना Watts होता है। और यहाँ पे आते हैं कि 1 ton ac में कैपेसिटर कितने का लगता है। तो देखिए दोस्तों।
यहाँ पे भी दोस्तों अलग-अलग कंपनी का अलग-अलग कंप्रेसर होता है, वो हिसाब से मशीनों में कैपेसिटर लगाते हैं। लेकिन 25 से 35 के बीच में, यानी 25 से और 35 एम एफ डी का जो कैपेसिटर होता है वो 1 ton ac के अंदर आता है। आपने कहीं भी, भी देखा होगा तो 25 से 35 एम एफ डी का जो कैपेसिटर होता है वो 1 ton के ac में लगा होता है। यानी आप 25 से 35 तक का कैपेसिटर आराम से 1 ton ac में लगा सकते हैं और इसे कैलकुलेट भी कर सकते हैं। आगे हम नेक्स्ट वीडियो में आपको बताएंगे कि 1 ton ac में HP, देखिए यहाँ पे बहुत बेहतरीन है कि 1 ton ac में HP कितना होता है। तो 1 ton में ac में HP होता है one four point seven one four, यानी वन HP में, वन HP में zero point eight two five ton होता है और HP हमारा होता है 1 ton में four point seven one four और वन HP में हमारा ton कितना होता है zero point eight two five. तो ये आप कहीं ना कहीं लिख के रख लीजिए और याद कर लीजिए। और आगे देखिए हमारे 1 ton में ac की कैपिलरी ट्यूब की साइज़ क्या होती है। तो जो साइज होती है zero point zero double five यानी zero point zero double five ऐसा होता है और जो लेंथ होती है उसकी 32 इंच होती है। तो ये 1 ton ac की कैपिलरी ट्यूब की साइज होती है जो कि आपने देखा होगा और ये आपको चीज़ पता रहेगा तो आप आसानी से 1 ton ac में जो कैपिलरी ट्यूब है उसको आसानी से चेंज कर सकते हैं। यानी zero point zero double five और जो लेंथ होती है वो 32 इंच होती है। यानी 1 ton ac की जो कैपिलरी ट्यूब की साइज होती है वो zero point zero double five होती है और जो उसकी लेंथ होती है वो 32 इंच तक यानी लंबा रहता है और जो पाइप की साइज होती है यानी कॉपर पाइप की वो zero point zero double five होती है। तो इसी तरह से ये वीडियो था फ्रेंड, आपको बहुत अच्छा लगा होगा, कुछ जानकारी ज़रूर मिली होगी। तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लें। अगर कोई भी क्वेश्चन है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करें, आपकी पूरी सहायता की जाएगी। फेसबुक पे देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करें और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो शेयर करें। Thank you for watching और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए वीडियो के साथ और नए टेक्निक के साथ। तब तक अपना सेफ्टी से काम करें। Thank you.